नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपना जो आधार का अपडेट का रिलेटेड जो प्रॉब्लम है दोस्तों उसको आप सॉल्व कर पाएंगे। जैसे कि दोस्तों आपको पता होगा, अगर आप ऑनलाइन अपना आधार कार्ड को कोई भी करेक्शन करे हो, जैसे कि आपका आधार कार्ड का नेम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, या फिर जेंडर हो गया, या फिर आपका एड्रेस हो गया, तो जो आप अपडेट करते हैं दोस्तों वो यहाँ पर आपको एक रिक्वेस्ट माना जाता है। और जब उसका स्टेटस चेक करेंगे तो दोस्तों किसी का यहाँ पर पेमेंट फेलियर हो चुका है, तो किसी का एप्लीकेशन रिजेक्ट हो चुका है। तो इन सारी चीज़ों को कैसे आप सॉल्व करेंगे इसी वीडियो में दोस्तों हम आपको डिटेल्स में बताने वाले हैं, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। दोस्तों अगर आप इसी वीडियो को शुरू से अंत तक देख लेते हैं तो दोस्तों आपको किसी भी वीडियो को देखने के लिए ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। इसी वीडियो में दोस्तों सब कुछ यहाँ पर दिया गया है, आप इजीली यहाँ पर वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको स्टार्टिंग से बता देता हूँ, जब आप इस एप्लीकेशन को भरोगे या फिर नया रिक्वेस्ट यहाँ पर डालोगे तो दोस्तों कुछ इस तरह से आपका स्टेटस में शो होगा, your Aadhaar update request is being process. तो दोस्तों इसका मतलब है कि जो आपका जो आपने अपडेट किया था वो अभी प्रोसेस में चला गया है, ठीक है। या आप देख सकते हो दोस्तों रिक्वेस्ट is being process लिखा है, तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कि आपका जो रिक्वेस्ट चला गया है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों कुछ दिन के बाद अगर आप फिर चेक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ अलग ही यहाँ पर आपको स्टेटस देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो the update request is in process, you may be choose to cancel the request by continuing below. तो दोस्तों इसका मतलब मैं आपको बता देता हूँ, आपका रिक्वेस्ट प्रोसेस में चला गया है, लेकिन दोस्तों उसको आप कैंसिल करना चाहते हो तो यहाँ पर आप कैंसिल कर सकते हो। और यहाँ पर जो कंटिन्यूइंग बोला गया है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट को कैंसिल करने के लिए जो आपने अपडेट किया था उसको आप रिक्वेस्ट करेंगे तो उसको कैंसिल करने के लिए यहाँ पर कैप्चा वेरिफिकेशन को एंटर करना है। दोस्तों यहाँ पर आपको दिया गया है, मैं यहाँ पर आपको राउंड करके थोड़ा दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको कैप्चा वेरिफिकेशन को एंटर करना है। उसके बाद दोस्तों सेंड ओटीपी वाला ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर आप देख सकते हो सेंड ओटीपी वाला ऑप्शन मिल जाता है। सेंड ओटीपी करके आपको अपना मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, उसी ओटीपी को दोस्तों नीचे यहाँ पर आपको एंटर करना है। मैं आपको यहाँ पर भी दिखा देता हूँ। एंटर करने के बाद कंफर्म वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपका जो आप अगर कैंसिल करना चाहते हो अपना रिक्वेस्ट के, तो यहाँ पर आप इसी के जरिए भी कैंसिल कर सकते हो, ठीक है। अगर आप रिक्वेस्ट को कैंसिल नहीं करोगे और दोबारा कुछ दिन के बाद फिर स्टेटस चेक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको लिए लिख के आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो the update request in in progress, you will get a S M S notification on disposal of the update request. अगर दोस्तों यहाँ पर आपको बताया गया है अगर आपका स्टेटस कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम होता है, यहाँ पर इनवैलिड डॉक्यूमेंट होता है या फिर जो भी प्रॉब्लम होता है, अगर डिस्पोजल हो जाता है या फिर रिजेक्ट हो जाता है तो आपको एसएमएस के जरिए यहाँ पर सूचित किया जाएगा या फिर आपको प्रोवाइड किया जाएगा नोटिफिकेशन, ठीक है। अगर यहाँ पर आपका जो स्टेटस है दोस्तों, आपका जो करेक्शन है सक्सेसफुल अगर हो जाता है तो यहाँ पर आपको सक्सेसफुल लिख के आएगा। कैसे लिख के आएगा मैं आपको बाद में बताऊंगा, आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। फिर अगर आप स्टेटस चेक करेंगे, अगर आपका डॉक्यूमेंट्स या फिर एप्लीकेशन रिजेक्ट हो चुका है तो कुछ इस तरह से लिख के आएगा। इसका मतलब आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो चुका है। मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ, कुछ इस तरह से लिख के आएगा, request to update your Aadhaar is rejected लिख के आएगा दोस्तों। इसका मतलब समझ जाना कि आपका डॉक्यूमेंट में कुछ दिक्कत हो सकता है या फिर जो आपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया था, जो जो फोर कर्नर होता है दोस्तों, वो यहाँ पर सही से आपने अपलोड नहीं किया है, ठीक है। नहीं तो दोस्तों ये आपको नहीं तो यहाँ पर रिजेक्ट करेगा, नहीं तो यहाँ पर पेंडिंग में रखा दोस्तों, ये सक्सेसफुली यहाँ पर अपडेट कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका जो रिजेक्ट है उसको आप सॉल्व करेंगे। यहाँ पर अच्छे से डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। तो दोस्तों जो आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे, जो आधार का लिस्ट है दोस्तों, लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट होता है अपडेट करने के लिए, उसमें आपका डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए और अच्छे तरीके से आपको डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, तभी जाके दोस्तों आपका जो एप्लीकेशन रिजेक्ट नहीं होगा, ठीक है। जैसे कि दोस्तों आपका अगर रिक्वेस्ट रिजेक्ट हो जाता है तो दोस्तों आपका यहाँ पर फिफ्टी रुपीज़ लॉस हो जाता है, प्लस आपका टाइम भी यहाँ पर लॉस हो जाता है। इसलिए दोस्तों आपको सच समझ के यहाँ पर आपको अपलोड करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर आपका यहाँ पर कुछ इस तरह सा स्टेटस शो हो रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हो your Aadhaar enrolment has been rejected due to incorrect identity and address proof document. इसका मतलब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों इन्होंने जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया है यहाँ पर आपको साफ साफ बताया गया है incorrect identity and address proof documents. तो दोस्तों इसका मतलब यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर आपको वैलिड डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको बताया गया है list of valid document supporting document is available on U I D I official website. तो दोस्तों आपको आधार का Official Website पे मिल जाएगा कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इन्होंने गलत डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिया है, इसी वजह से कुछ इस तरह से लिख के आया है। यहाँ पर आप पढ़ भी सकते हो, your Aadhaar enrolment has been rejected due to incorrect identity and address proof document. तो दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से लिख के आएगा अगर आप गलत डॉक्यूमेंट अपलोड कर देंगे तो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों और एक यहाँ पर स्टेटस आता है, मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो अगर आपका जो करेक्शन किए थे वो अगर सक्सेसफुली यहाँ पर हो चुका है, जो करेक्शन आपका किए थे वो हो चुका है, तो दोस्तों कुछ इस तरह से आपको स्टेटस में लिख के आएगा your update request has been successfully completed. तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो आपका रिक्वेस्ट कंप्लीट हो गया है लिख के आएगा और आपका मोबाइल में भी मैसेज भी यहाँ पर जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर आपको आधार कार्ड डाउनलोड करना है तो दोस्तों यहाँ पर आपको दिया गया है आधार का वेबसाइट दिया गया है, आप ई आधार डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों, यहाँ पर आपको बताया गया है, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आपको प्रॉब्लम दिखने के लिए मिलता है और क्या क्या सॉल्व करना है मैं आपको बता दिया है। आपको अच्छे से दोस्तों डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है और जो आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको साफ साफ बताया गया है वो list of valid document supporting in आपका जो Official Website है आधार का, उसमें जो डॉक्यूमेंट जो लिस्ट ऑफ वैलिड डॉक्यूमेंट है दोस्तों उसको आपको एंटर करना है जो Official Website में मिल जाएगा आधार का।
और आपको गलत यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है। जैसे आप गलत डॉक्यूमेंट अपलोड कर देंगे दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो आपका रिक्वेस्ट यहाँ पर रिजेक्ट हो जाएगा और यहाँ पर आपका जो फिफ्टी रुपीज़ भी चला जाएगा प्लस आपका टाइम भी चला जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे ही दोस्तों आप अपना आधार का प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपको सारी चीज़ें बता दिया है। अगर इनमें से अगर कुछ अलग प्रॉब्लम है तो दोस्तों आप मुझे कमेंट कर सकते हो वीडियो के नीचे, या फिर मुझे आप इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो मेरे फ्रेंड का यहाँ पर हो चुका है, your update has been successfully completed लिखा आ चुका है। तो दोस्तों ऐसे ही आपका भी आएगा दोस्तों, आप अच्छे से यहाँ पर डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है तभी जाके ये काम करेगा, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे ही दोस्तों आप अपना आधार अपडेट से रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। वीडियो में कोई दिक्कत आता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो दोस्तों। अगर मुझे पर्सनली बात करना है या फिर कुछ अलग प्रॉब्लम है तो दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम पे जो स्क्रीनशॉट उसको लेके मुझे इंस्टाग्राम पे सेंड कीजिए, मैं उसका हो सके तो हेल्प कर दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं और एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।